नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको एक अद्भुत यात्रा पर ले चलेंगे। आज हम बात करेंगे एक ऐसे ग्रह की जो सदियों से इंसानों को अपनी ओर खींचता रहा है, मंगल ग्रह। यह ग्रह न केवल वैज्ञानिकों के लिए बल्कि आम लोगों के लिए भी एक रहस्य और आकर्षण का केंद्र रहा है। लाल ग्रह, जिसे हम मंगल भी कहते हैं, हमेशा से रहस्यों और संभावनाओं से भरा रहा है। क्या वहां जीवन है? यह सवाल हमें सदियों से परेशान करता आ रहा है। वैज्ञानिकों ने मंगल पर जीवन के संकेत खोजने के लिए कई मिशन भेजे हैं। क्या हम वहां रह सकते हैं? आइए जानते हैं। मंगल पर जीवन की संभावनाओं को जानने के लिए वैज्ञानिकों ने कई प्रयोग किए हैं। वहां की मिट्टी, वातावरण और पानी की खोज ने हमें कई महत्वपूर्ण जानकारियां दी हैं। हमारे सौर मंडल में मंगल ग्रह पृथ्वी का सबसे करीबी पड़ोसी है। यह ग्रह आकार में पृथ्वी से छोटा है, लेकिन इसकी सतह पर कई ऐसे तत्व हैं जो इसे विशेष बनाते हैं। यह लाल रंग का दिखता है क्योंकि इसकी सतह पर लोहे का ऑक्साइड है, यानी जंग। इस जंग ने मंगल को उसका विशिष्ट लाल रंग दिया है, जो इसे अन्य ग्रहों से अलग बनाता है। हमें मंगल पर जीवन की संभावनाओं के बारे में बहुत उत्सुकता है। वैज्ञानिकों ने वहां पानी के संकेत पाए हैं, जो जीवन के लिए आवश्यक है। अगर मंगल पर पानी है, तो वहां जीवन की संभावना भी हो सकती है। मंगल पर अब तक कई मिशन भेजे जा चुके हैं, जिनमें से कुछ सफल रहे और कुछ असफल। लेकिन हर मिशन ने हमें कुछ नया सिखाया है। इन मिशनों ने हमें मंगल की सतह, वातावरण और वहां के मौसम के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियां दी हैं। भविष्य में हम मंगल पर मानव बस्तियां बसाने का सपना देख रहे हैं। यह सपना अब धीरे-धीरे हकीकत में बदलता जा रहा है। वैज्ञानिक और इंजीनियर इस दिशा में लगातार काम कर रहे हैं। मंगल पर जीवन की संभावनाओं को जानने के लिए हमें और भी कई मिशन भेजने होंगे। इसके लिए हमें अत्याधुनिक तकनीक और संसाधनों की आवश्यकता होगी, लेकिन यह सब संभव है अगर हम मिलकर काम करें। मंगल ग्रह का बुलावा हमें प्रेरित करता है कि हम अपने सपनों को साकार करें। यह ग्रह हमें सिखाता है कि अगर हम मेहनत और लगन से काम करें तो कोई भी सपना असंभव नहीं है। तो दोस्तों, मंगल ग्रह की इस अद्भुत यात्रा में हमारे साथ बने रहिए। हम आपको और भी रोचक जानकारियां और कहानियां सुनाते रहेंगे। धन्यवाद।
मंगल ग्रह पर दिन और रात पृथ्वी के जैसे ही होते हैं। मंगल पर एक दिन, जिसे सोल कहा जाता है, लगभग चौबीस छह घंटे का होता है, जो पृथ्वी के दिन से थोड़ा लंबा है। यह हमें एक परिचित समय चक्र देता है, जिससे हमें वहाँ के जीवन के अनुकूल होने में मदद मिल सकती है। वहाँ भी ध्रुवों पर बर्फ जमी हुई है। यह बर्फ पानी के रूप में है, जो जीवन के लिए आवश्यक है। वैज्ञानिकों का मानना है कि इन बर्फीले क्षेत्रों में पानी की उपस्थिति मंगल पर जीवन की संभावनाओं को बढ़ा सकती है। यह सब हमें बताता है कि मंगल और पृथ्वी में कुछ समानताएँ हैं। दोनों ग्रहों की सतह पर घाटियाँ, पहाड़ और ज्वालामुखी हैं। यह समानताएँ हमें यह सोचने पर मजबूर करती हैं कि क्या हम मंगल पर भी उसी तरह रह सकते हैं जैसे हम पृथ्वी पर रहते हैं। लेकिन क्या यह समानताएँ हमें वहाँ रहने के लिए काफी हैं? मंगल पर जीवन की संभावनाओं को लेकर कई चुनौतियाँ हैं। हमें यह समझना होगा कि वहाँ के वातावरण और परिस्थितियों में कैसे जीवित रहा जा सकता है। मंगल ग्रह का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी से कम है। मंगल का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का लगभग 80% है। इसका मतलब है कि वहाँ पर आपका वजन कम होगा, जिससे चलने और काम करने में अंतर आएगा। इसका मतलब है कि आप वहाँ पर ज्यादा ऊँची छलांग लगा पाएँगे। यह कम गुरुत्वाकर्षण हमें नई संभावनाओं और चुनौतियों के साथ एक नया अनुभव देगा। लेकिन मंगल का वातावरण बहुत पतला है, जो जीवन के लिए एक बड़ी चुनौती है। मंगल का वातावरण मुख्य रूप से कार्बन डाइऑक्साइड से बना है और इसमें ऑक्सीजन की कमी है। इसके अलावा वहाँ का वायुमंडल बहुत ठंडा है और सौर विकिरण से बचाव के लिए पर्याप्त नहीं है। इन सभी चुनौतियों के बावजूद वैज्ञानिक और शोधकर्ता लगातार मंगल पर जीवन की संभावनाओं को तलाश रहे हैं और वहाँ रहने के तरीकों पर काम कर रहे हैं। मंगल का वातावरण पृथ्वी से बहुत अलग है। वहाँ की हवा में ज्यादातर कार्बन डाइऑक्साइड है, जो मनुष्यों के लिए जहरीली होती है। हमें सांस लेने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत होती है, जो मंगल पर बहुत कम है। इस चुनौती से निपटने के लिए वैज्ञानिक ऑक्सीजन बनाने के तरीके खोज रहे हैं। एक तरीका है मंगल की मिट्टी से ऑक्सीजन निकालना। यह मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन नहीं। मंगल ग्रह बहुत ही ठंडा और रेगिस्तानी है। वहाँ का औसत तापमान माइनस तिरसठ डिग्री सेल्सियस है। पानी ज्यादातर बर्फ के रूप में जमा हुआ है। इतनी ठंड में इंसानों का जीवित रहना बहुत मुश्किल है। हमें मंगल पर रहने के लिए खास घर बनाने होंगे जो हमें ठंड से बचा सकें। हमें पानी और भोजन उगाने के लिए भी नए तरीके खोजने होंगे।
क्या मंगल पर जीवन संभव है? यह सवाल अभी भी एक रहस्य बना हुआ है। हालाँकि वैज्ञानिकों को मंगल पर पानी के कुछ प्रमाण मिले हैं जो जीवन की संभावना का संकेत देते हैं। भविष्य में हम मंगल पर जीवन के और सबूत खोज सकते हैं। अगर मंगल पर जीवन मिला तो यह मानव इतिहास की सबसे बड़ी खोज होगी। यह साबित करेगा कि ब्रह्मांड में हम अकेले नहीं हैं। स्पेसएक्स और मंगल मिशन। स्पेसएक्स, एक निजी अंतरिक्ष अन्वेषण कंपनी, ने अंतरिक्ष यात्रा के क्षेत्र में क्रांति ला दी है। उनकी महत्वाकांक्षी योजनाओं में सबसे प्रमुख है मंगल ग्रह पर मानव मिशन। एलन मस्क की कंपनी स्पेसएक्स मंगल ग्रह पर इंसानों को भेजने की तैयारी कर रही है। एलन मस्क का सपना है कि मानवता को एक बहुग्रह सभ्यता बनाया जाए और इसके लिए मंगल ग्रह सबसे उपयुक्त स्थान माना जा रहा है। स्पेसएक्स की टीम दिन रात इस मिशन की सफलता के लिए काम कर रही है। स्पेसएक्स ने शक्तिशाली रॉकेट बनाए हैं जो मनुष्यों को मंगल तक ले जा सकते हैं। इन रॉकेटों में फाल्कन हैवी और स्टारशिप शामिल हैं, जो अत्याधुनिक तकनीक से लैस हैं। इन रॉकेटों की मदद से स्पेसएक्स ने पहले ही कई सफल मिशन पूरे किए हैं और अब उनका ध्यान मंगल पर है। स्पेसएक्स का लक्ष्य है कि 2030 तक मंगल पर पहली मानव बस्ती स्थापित की जाए। इस बस्ती में रहने के लिए आवश्यक सभी सुविधाएँ होंगी, जैसे कि ऑक्सीजन उत्पादन, पानी की आपूर्ति और भोजन की व्यवस्था। यह बस्ती मंगल पर मानव जीवन को संभव बनाने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम होगी। यह एक बहुत ही महत्वाकांक्षी लक्ष्य है, लेकिन अगर यह सफल होता है तो यह मानवता के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी। यह मिशन न केवल वैज्ञानिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, बल्कि यह मानवता के भविष्य को भी सुरक्षित कर सकता है। मंगल पर जीवन की संभावनाओं को खोजने और वहाँ एक स्थायी बस्ती स्थापित करने से हम अपने ग्रह के बाहर भी जीवन की संभावनाओं को समझ सकेंगे। वैज्ञानिक मंगल ग्रह पर घर बनाने के तरीकों पर शोध कर रहे हैं। वे 3D प्रिंटिंग जैसी तकनीकों का उपयोग करके मंगल की मिट्टी से ही घर बनाने की योजना बना रहे हैं। ये घर हमें मंगल के कठोर वातावरण से बचाएँगे और हमें रहने और काम करने के लिए एक सुरक्षित जगह प्रदान करेंगे।
कल्पना कीजिए कि आप मंगल ग्रह पर रह रहे हैं। आप एक नए ग्रह के अन्वेषण में सबसे आगे होंगे। आप नई खोजें करेंगे और मानवता के लिए एक नया घर बनाने में मदद करेंगे। यह भविष्य की एक रोमांचक संभावना है। मंगल ग्रह पर बसना आसान नहीं होगा, लेकिन यह मानवता के लिए एक अविश्वसनीय उपलब्धि होगी। मंगल ग्रह पर बसना अभी भी एक सपना है, लेकिन यह सपना हकीकत बनने के करीब है। वैज्ञानिक और इंजीनियर उन चुनौतियों का समाधान खोजने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं जो मंगल पर जीवन के रास्ते में आती हैं। अगर हम सफल होते हैं तो मंगल ग्रह मानवता के लिए एक नया घर बन सकता है। यह एक ऐसा भविष्य होगा जहां हमारी प्रजाति पृथ्वी से परे भी फल फूल रही होगी। दोस्तों, यह सवाल आपके लिए है। क्या आप कभी मंगल ग्रह पर जाना चाहेंगे? हमें कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।